अब बात करते हैं इस एप्लिकेशन के बारे में तो एप्लिकेशन के नाम है अब इस एप्लिकेशन में आपको उप्लिकेशन का उप्शन भी देखने के लिए मिल जाएगा यहां पर आपके सामने इंस्टॉल करने के बाद इस ट्रैप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा आपने स्टॉक्त करना है प्लिकेशन वाला औप्शन जेभ आप इस उप्शन को स्टिलेक करेंगे आपके सामने सभी मैच से लेटिद अलगअलग ट्रेडस आजाएगे जो trade आपको पसंद हो बस उस trade को select करिए उसमें अपना opinion दीजिए और अगर आपको opinion सही होता है तो आपकी money अच्छी value में convert हो जाएगी अगर आपको किसी particular match related trade चाहिए तो आप उस match पर click करिए आपके सामने उस match related trade आजाएगे अब यहां पर हमने USA vs Ireland के match को select करा है जिसमें हम से पूछा गया है United States of America will win the T20 match against Ireland क्या जो USA है वो आइलेंड के against T20 match जीतेगी है फिर नहीं अगर आपको लगता है जीतेगी तो yes पर click करिए नहीं तो no वाले option को select करिए यहां में लगता है जीत जाएगी तो हम yes वाले option को select करेंगे अब यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि yes वाले option के per share जो price है वो है 4.40 पैसे यहां पर आप देखे चार रुपै चारिस पैसे yes वाले opinion के per share का price है अब क्या है कि यहां पर आप लोग क्या कर सकते हैं quantity select कर सकते हैं आप सिर्फ यहां पर 4.40 पैसे ही तो नहीं लगाएंगे आप यहां पर quantity select करेंगे उसके बाद आपने क्या करना है अगर आप इस line को आगे करेंगे तो quantity घटेगी इस line को पीछे करेंगे तो quantity बढ़ेगी आप यहां पर manually भी quantity एंटर कर सकते हैं जैसे कि यहां पर मैं 10 quantity एंटर करता हूं तो यहां पर 10 quantity के कितने हो जाएंगे 4.40 पैसे के हिजाब से लगवग हो जाएंगे 44 रुपए अब यहां पर 44 रुपए हमने इंवेस्ट कर दी और हमारी net winnings है वो कितनी होगी 56 रुपए अब यहां पर एक चीज हमेशा ध्यान में रखिए कि जब भी आपका opinion सही होता है और आपको winning होती है तो net winnings के उपर आपसे commission charge करी जाती है प्रोबों में 20% commission है और सब जगा अलग-अलग type की commission आपसे charge करी जाएगी इस application में जो commission आपसे ली जाएगी वो ली जाएगी 15% on your net winnings net winnings क्या होती है वो मैं clear करता हूं यहां पर आप देखिए 15% commission लिखा है तो यह चीज़ आपने ध्यान में रखनी है अब 44 रुपए की investment है आपकी 56 रुपए आपकी winnings है टोटल हो गए 100 रुपए आपकी net winnings कौन सी होई यह वाली आपकी net winnings है तो यह 56 रुपए है इस 56 रुपए के उपर 15% की commission charge किया जाएगा उसके बाद जो पैसा हो सकता है इसलिए मैं बार-बार आप लोगों से कहा रहा हूं कि इन चीजों में risk involved रहता है आप यहां पर आपने क्या करना है सब कुछ हो गया उसके बाद बस आपने trade लगाना है जब आपका trade successfully place हो जाएगा तो उसके बाद जब match शुरू होगा match खतम होने के बाद पर नहीं यह फिर आपके पैसे डूब गए हैं क्योंकि अगर आपको गलत होता है तो आपको कोई भी money नहीं मिलती है तो इस इसको ध्यान में रखे तो इस टाइप से आपने इसमें opinion trading करनी है काफी जाता आसना तरीक से I hope मैं आपको समझाया है अगर फिर भी आपको कोई question है तो आप comment section में जरू लिखें आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो please channel को subscribe करें वीडियो को भी like करें thanks for watching